Welcome friends, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Rajendra nursing academy RNA पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों haryana CHO की फाइनल जो मेरिट लिस्ट है वो आ चुकी है और डिस्ट्रिक्ट जो रैंक वाइज लिस्टें हैं वो अलॉट कर डिक्लेयर हो गई है दोस्तों। तो DISTRICT WISE हमने फाइनल जो एग्जैक्ट एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ निकाली है वो क्या होगी, कितने नंबर पर आप सेफ हो, सारी जानकारी वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर हर एक भर्ती की आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है और हर एक भर्ती की संपूर्ण तैयारी, बिल्कुल पूरी तैयारी करवाई जाती है। उसकी जितने भी चीज़ें हो, जैसे थ्योरी हो, एमसीक्यू हो या फिर जीके वीके, सब यहाँ पर आपको कंप्लीट यहाँ पर करवाया जाता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस जो है अपनी वीडियो को। उससे पहले मेरा आप सभी से निवेदन है, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अपन हर एक डिस्ट्रिक्ट का देखेंगे कि फाइनल एग्जैक्ट या एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है। तो चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। अपन सबसे पहले अपन देखते हैं कि एनएचएम हरियाणा ने पेपर लिया 2023 के अंदर। आपको पता था इसमें कितनी सीटें थी टोटल। जो पोस्ट का नाम था वो MLHP cum CHO mid level health provider, और इसकी जो वैकेंसी थी वो 527 थी टोटल। 25,000 पर मंथ सैलरी है, हरियाणा का जॉब लोकेशन है। तो ये पेपर हो चुका है। अब अपन देखते हैं कि कहाँ कहाँ कितनी सीटें थी। तो ये आप देख सकते हो, मैं आपको जूम आउट करके दिखा देता हूँ कि कहाँ कहाँ कितनी सीटें थी। तो आप ये देख पा रहे होंगे। अपन टोटल सीटों पे नज़र दौड़ाएं तो अम्बाला जो है, अम्बाला में कितनी सीटें थी टोटल 27 सीटें थी। भिवानी में 3 थी, ये सारी आप देख सकते हैं। और जो 51 थी, मेवात में 51 थी, पानीपत में 46 थी, नारनौल में 40 थी, पलवल में 27 थी। तो अब अपन देखेंगे इनका जो है जो है दो, दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल आ गया है और जो है 3 गुना अभ्यर्थियों को वहाँ पर बुलाया गया डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाने के लिए। तो 1700 प्लस बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरीफाई के लिए मैसेज आया है या नोटिफिकेशन आया है, जो नाम उनका आ गया है लिस्ट में। तो अपन देखेंगे उन्हीं उसी आधार पर कि जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट की क्या-क्या जो है वो कट ऑफ जा सकती है, फाइनल जो कट ऑफ है वो क्या-क्या जा सकती है। तो अपन उसी पे चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो आप सभी साथ बनाए रखो, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अपने अपने डिस्ट्रिक्ट का आप देख लो कि क्या जो एक्सपेक्टेड आइडिया रह सकता है। मैं ये जो कट ऑफ बताऊंगा दोस्तों, ये किसी कैटेगरी वाइज नहीं बता रहा, मैं आपको जो ये कट ऑफ बताने वाला हूँ ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ फाइनल कि आप ये रेंज अगर आपकी आ रही है तो इस रेंज में आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा। मैं जो रेंज बताऊंगा वो जनरल के अनुसार ही होगी, क्योंकि उसके बाद तो आप अंदाज़ा लग जाएगा आपको कि आपका होगा कि नहीं होगा। तो एक रेंज आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले अपन अम्बाला की बात करते हैं। अम्बाला की तो अम्बाला में जो दोस्तों अम्बाला डिस्ट्रिक्ट में जो हाईएस्ट नंबर आए हैं वो सत्तर है, तो लगभग तीन चार बच्चों के सत्तर नंबर यहाँ पर गेन हो रहे हैं। तो इसकी जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ मैं मान के चलूँ इसकी, तो दोस्तों फाइनल जो कट ऑफ बन सकती है वो अम्बाला के अंदर अगर आपके अकॉर्डिंग टू जनरल मैं बता रहा हूँ पाँच नंबर ऐड होने अभी बाकी है, तो आप पाँच नंबर ऐड होने के बाद जो है ये कट ऑफ मैं आपको बताऊंगा कि पाँच नंबर इसमें आप ऐड कर लेना अपने जिसके भी ऐड हो रहे हैं। तो ये जो कट ऑफ रहेगी अभी जो मैं बता रहा हूँ ये कट ऑफ मैं इसी आधार पे बता रहा हूँ, अभी पाँच नंबर ऐड नहीं किए, बिना पाँच नंबर ऐड किए हुए मैं ये कट ऑफ बता रहा हूँ। तो अम्बाला की जो कट ऑफ जा, जाएगी वो सिक्सटी एट से सेवेंटी जाएगी दोस्तों, सिक्सटी एट से सेवेंटी जाने के पूरे आसार है। और अगर आपके सिक्सटी एट से सेवेंटी के बीच नंबर आ रहे हैं, जनरल कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो आप सेफ हैं। और इससे नीचे आप जो भी कैटेगरी है वो थोड़ा एक दो जो है कम कर लेना, उसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ वही रहने वाली है। अब अम्बाला के बाद अपन बात करते हैं भिवानी की। भिवानी जो है दोस्तों, भिवानी की अपन देखते हैं तो भिवानी की जो कट ऑफ है वो लगभग आप मान के चलें जो भिवानी की जो कट ऑफ रहने वाली है वो रहेगी, तो भिवानी की अपन देखते हैं तो दोस्तों ये जो मैं कट ऑफ आपको बता रहा हूँ ये बिना सीसीएच के है, इसमें सीसीएच वाले भी ऐड होंगे पाँच नंबर। तो भिवानी की जो कट ऑफ जा सकती है मैं आपको अभी बता देता हूँ, भिवानी की जो कट ऑफ जाएगी वो लगभग सिक्सटी, भिवानी की आपकी कट ऑफ रहेगी सिक्सटी थ्री से सिक्सटी फाइव। उसके बाद में सीसीएच का भी अलग से ऐड होने वाला है। अब भिवानी के बाद में अपन देखते हैं फरीदाबाद की। फरीदाबाद फरीदाबाद की अपन देखते हैं तो फरीदाबाद में क्या है दोस्तों, सेवेंटी फोर नंबर हाईएस्ट रहा है। तो इसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है मैं आपको बता दूं, फरीदाबाद के अंदर सत्तर नंबर तीन बच्चों के, सिक्सटी नाइन नंबर दो बच्चों के, ऐसे कर कर सिक्सटी सिक्स नंबर तीन बच्चों के, पैंसठ और चौंसठ नंबर तो ग्यारह ग्यारह बच्चों के भी आए हुए हैं। तो एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो मैं निकालूँ रेंज, अगर इससे जो बच्चों के मेरे पास मैसेज आ रहे हैं उनके अकॉर्डिंग जो है वो सिक्सटी फोर से सिक्सटी सिक्स जो है इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी फाइनल। नेक्स्ट अपन देखते हैं, इसमें आप सी सी एच भी ऐड होगा। नेक्स्ट अपन देखते हैं फरीदाबाद के बाद में अपन देख लेते हैं गुरु गुड़गांव की, गुरुग्राम की। अब गुड़गांव की क्या रह सकती है दोस्तों, तो गुड़गांव में सिक्सटी एट हाईएस्ट गया है, तो लगभग इसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ सिक्सटी टू से सिक्सटी फाइव मान के चलो, प्लस पाँच नंबर सी सी एच के अलग से हो जाएंगे। इसके बाद अपन बात करते हैं करनाल की, तो करनाल के अंदर आप लगभग सिक्सटी टू सिक्सटी टू। इसके बाद में बात करते हैं फतेहाबाद की, फतेहाबाद की जो रह सकती है एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ वो 61 टू 64 के अराउंड, और सी सी एच इसमें अलग से ऐड होने वाला है। इसके बाद बात करते हैं हिसार की अपन, तो हिसार की कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाने वाली है क्योंकि ज़्यादा नंबर आ रहे हैं बच्चों के, तो एक्स इसकी हिसार की मान के चलो 65 टू 68 के अराउंड प्लस पाँच नंबर अलग से जुड़ेंगे, वो अलग बात है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है। झज्जर जो है, अब झज्जर की कितनी जा सकती है, झज्जर की जाएगी 66 से 69 के अराउंड, सी सी एच अलग से है 69 के अराउंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट अपन जींद की बात करते हैं, जींद की कितनी जा सकती है, तो जींद की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है वो 63 से लेकर 66 के अराउंड जाएगी, 66 के अराउंड, और सी सी एच अलग से ऐड होने वाला है इसमें। इसके बाद कुरुक्षेत्रा की देखते हैं अपन, कुरुक्षेत्रा की, तो कुरुक्षेत्रा की एक्सपेक्टेड जाएगी 66 टू 68। अगर इतने नंबर आपके आ रहे हैं और आपके पास सी सी एच है तो आप खुश हो जाएं, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। इसके बाद मेवात की बात करते हैं, मेवात मेवात की बात करते हैं। मेवात से दोस्तों बहुत सारे फॉर्म भरे गए थे, नंबर भी अच्छे अच्छे आ रहे हैं, तो लगभग 67 से लेकर आप मान के चलो 70 और वो पाँच नंबर सी सी एच वाले भी आगे ऐड होंगे इसमें। तो अगर आपके इतने नंबर आ रहे हैं और आपके पास सी सी एच है तो आप खुशियाँ मना सकते हैं। नारनौल की बात करते हैं, नारनौल की बात करते हैं, नारनौल की जो कट ऑफ रह सकती है वो 68 टू 70 रह सकती है, और टॉपर जो है वो नारनौल से ही है, 83 नंबर है, जो अपनी रेखा यादव नाम है उनका, जो उनके 83 नंबर आए हैं टोटल। अब ये नहीं पता कि ये बी ए एम एस से है या बी एस सी नर्सिंग से है, इनके पास सी सी एच है कि नहीं है तो उसका अभी पता नहीं है। अगर इनके पास सी सी एच है तो ये सब ये टॉपर ही है, और अगर ये बी एम एस है तो ये भी टॉपर तो है, लेकिन अब पता नहीं ना, क्या पता किसी के सत्तर नंबर और सी C H C C H हो, लेकिन लेकिन एट्टी थ्री तो बहुत ज़्यादा होते हैं दोस्तों, तो एट्टी थ्री नंबर आना बहुत, ये टॉपर यही है नारनौल की, नारनौल से टॉप किया है रेखा यादव ने। इसके बाद अपन देखते हैं नारनौल सोनीपत, सोनीपत से सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे भरे गए थे, तो सोनीपत जो है दोस्तों, सोनीपत की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा जाएगी वो 68 से 71 प्लस आपको पाँच सी सी एच के नंबर अलग से काउंट होंगे। इसके बाद ये वाई नगर जो है यमुना नगर, उसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो 62 से 64 प्लस सी सी एच। और इसके बाद बात करते हैं रेवाड़ी की, रेवाड़ी की जो कट ऑफ हो सकती है एक्सपेक्टेड वो जाएगी 62 टू 63, सी सी एच का अलग से है। अगर इतने नंबर आपके आ रहे हैं तो आप खुशियाँ मनाएं। और पानीपत जो है दोस्तों, पानीपत की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाएगी वो 66 से 69 के अराउंड प्लस पाँच सी सी एच के नंबर अलग से रहेंगे। और सिरसा, सिरसा की जो कट ऑफ है वो 65 टू 68 के अराउंड जाने वाली है, पाँच सी सी एच के नंबर अलग से है। पलवल की बात करते हैं तो दोस्तों पलवल में जो है वो कितनी रह सकती है, पलवल की रह सकती है 61 से 63 के अराउंड प्लस पाँच सी सी एच नंबर अलग से। और पंचकुला, पंचकुला की बात करें, पंचकुला में लगभग 64 टू 66 प्लस पाँच सी सी एच के नंबर अलग से रहने वाले हैं। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है सभी डिस्ट्रिक्ट की, मैंने आपको बता दी है दोस्तों, तो इसके अराउंड ही रहने वाली है। और है एग्जैक्ट अंदाज़ा तो अपन नहीं लगा सकते दोस्तों कि क्या बिल्कुल फाइनल कट ऑफ क्या हो सकती है, वो तो बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आने ही वाला है। जैसे ही आप डीवी करवाने जाओगे तो डीवी होते ही आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। और उन सभी बच्चों को बहुत बहुत बधाई हो जिनके बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं, उनका सिलेक्शन ज़रूर होगा। और दोस्तों सीसीएच जिनके पास है उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है इस भर्ती के अंदर, क्योंकि उनके पाँच नंबर बहुत मायने रखता है दोस्तों, पाँच नंबर बढ़ना, तो उनका सिलेक्शन ज़रूर होगा। आ, इसके बाद दोस्तों अगर कोई भी सूचना और आती है हमारे इस चैनल पर आपको बता दी जाएगी, प्रत्येक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शेयर की जाएगी आप सभी से। तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि आपको क्या है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, क्योंकि हर एक भर्ती की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलती है। हरियाणा से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी CHO से रिलेटेड सारी यहाँ पर आपको बताई जाएगी। और इस चैनल के ऊपर राजस्थान CHO के लिए भी बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी आपको करवाई जा रही है, उसका एक नमूना मैं आपको दिखाता हूँ। आप ये वीडियो जाकर देखना मेरे यूट्यूब चैनल पर, राजस्थान CHO क्रैक करने की जो संपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, पूरा पेपर इसी बुक से आएगा। तो मैंने इसका एक मैराथन सेशन ले रखा है, अभी तक उसमें बहुत सारी क्लासें हो चुकी है, पच्चीस छब्बीस क्लासें मैं करवा चुका हूँ। उनसे बाहर एक भी क्वेश्चन राजस्थान CHO में नहीं जाएगा। तो जिन बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं हरियाणा CHO के अंदर, जिन बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं वो राजस्थान CHO की तैयारी में लग जाएं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम यहाँ पर आपको तैयारी करवाने। एक बार जाकर महामैराथन नाम की जो मेरी प्लेलिस्ट है, महामैराथन नाम की जो प्लेलिस्ट है वो जाकर चेक करना। आप उसको पढ़ोगे तो आपको खुद को अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या बेहतरीन तैयारी आपको करवाई जा रही है यहाँ पर। तो एक बार जाकर विजिट ज़रूर करें। दोस्तों ये था पूरे ये कहाँ कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में कितनी सीटें हैं सारी मैंने बता दी है आपको। तो ये डिस्ट्रिक्ट वाइज लगभग final exact expected cut off मैंने निकालने की पूरी पूरी कोशिश करी है। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thank you so much.